हेलो बच्चों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 9वीं के विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर संस्कृत का पेपर लेकर आए हैं, जो आपकी ardhvaarshik parikshaएं चल रही हैं। इसके लिए हमारा ये वीडियो होने वाला है और आज का ये वीडियो सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। और स्टूडेंट्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। तो आज के इस वीडियो में पेपर के साथ साथ मैं आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कराने वाला हूँ। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप देख सकते हैं फिल इन the blanks हैं आपके सामने, रिक्त स्थानों की पूर्ति आपको यहाँ पर करना है, रिक्त स्थान दिए हुए हैं। संस्कृत का पेपर है और यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है श्रद्धावान डैश ज्ञानम, तो यहाँ पे बच्चों आ जाएगा लाभते। अब यहाँ पे देखिए मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, डायरेक्ट आपको आंसर देते जाऊँगा ताकि आप अच्छी प्रैक्टिस कर सकें। और स्टूडेंट्स, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि ये पेपर मैंने खुद ने डिज़ाइन किया है। इससे पहले भी हमने एक पेपर अपलोड किया था, उससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए और स्टूडेंट्स के रेगुलर कमेंट और मैसेजेस आ रहे थे कि सर आप पेपर डिज़ाइन कीजिए, खुद अपलोड कीजिए बनाकर। तो मैं I am P question का वीडियो यहाँ पर अपलोड कर रहा हूँ। तो यहाँ पर सेकेंड क्वेश्चन है, फर्स्ट का आंसर लाभते हो जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन है सा नायक डैश, तो यहाँ पे देखिए इसका आंसर हो जाएगा आसीत ए। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है गायिका गीतानी डैश, तो यहाँ पे आपको भरना है गायंती, तो यहाँ पे गायंती आपको फिल कर देना है। इसके बाद फोर्थ है सदैव सत्यम डैश, तो यहाँ पे आपको भरना है बदतू, ये आपको बदतू यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन है अपना सर्वे तत्र डैश, तो यहाँ पे आपको भरना है गच्छाम, क्या भरना है बच्चों गच्छाम। इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे क्वेश्चन सेकंड आपका आ गया है उचित विकल्पम चित्वा लिखत, मीन्स यहाँ पे फिल इन दी ब्लैंक्स आपके हो चुके हैं ऊपर। अब सेकंड क्वेश्चन है आपका यहाँ पे सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो यहाँ पे अपना फर्स्ट क्वेश्चन है यण संधि अस्ति, तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों इत्यादि, कौन सा होगा ए, आ वाला इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन सेकंड है जगत धन ईश, तो यहाँ पे देखिए बच्चों आपको यहाँ पे जगदीश भर देना है, जो कि साबाला है जगदीश, तो यहाँ पे ये आपको फिल कर देना है। इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं, यहाँ से क्वेश्चन थर्ड अपना आ गया है। तो यहाँ पे क्वेश्चन थर्ड देखिए, क्वेश्चन थर्ड सबसे पहले तो आप रीड कीजिए और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वाक्य धनमयम। तो यहाँ पे देखिए वाक्य धनमयम कहाँ पे है, तो ये फर्स्ट वाला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन आ। और इसके बाद देखिए फोर्थ क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, पावक इत्याशिविन शब्दे संधि अस्ति, तो बच्चों फोर्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आयादीश्वर संधि। क्या हो जाएगा आयादीश्वर संधि, आयादीश्वर नहीं, हाँ यहाँ पे आयादी स्वर संधि, यहाँ पे साथ में लिखा हुआ था इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था। यहाँ पे आयादी स्वर संधि आपको भर देना है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन थर्ड आपका आ गया है। क्वेश्चन थर्ड को अब हम नेक्स्ट पेज में देखेंगे। यहाँ पे का वाला क्वेश्चन है और यहाँ पे क्वेश्चन थर्ड है जो आपका, ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं। समास धारती योगम मिलन कुरुत। अब यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाला है जो यदाशक्ति। अब यदाशक्ति क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपको मैचिंग मिलाना है, तो यदाशक्ति को मिलाएंगे आप अव्ययी भाव समास। किससे मिलाएंगे? अव्ययी भाव समास। सेकंड है पितरो, तो पितरों को आप मैच करेंगे द्वंद्व समास से बच्चों, द्वंद्व समास। इसके बाद कृष्ण सर्पे, तो इसको आप मैच करेंगे कर्मधारय समास से। इसके बाद आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुके हैं और देखिए यहाँ पे डायरेक्ट मैं आपको आंसर बताता हूँ। यहाँ पे देखिए आपको प्रत्यय बताना है और यहाँ पे जो क्वेश्चन फोर्थ है, यहाँ पे फर्स्ट वाले का आंसर हो जाएगा राम दष्टवा सीता अबदत्त, तो इसका आंसर होगा कतवा प्रत्यय। क्या होगा बच्चों? कतवा प्रत्यय। यहाँ पे देखिए जो आपको वर्ड हाईलाइटेड दिख रहे हैं इनमें आपको प्रत्यय बताना है, तो यहाँ पे कतबा हो जाएगा। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है कत प्रत्यय, तो यहाँ पे डायरेक्ट आपको कत प्रत्यय लिख देना है। इसके बाद चलिए अब हम आगे के क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो आगे के क्वेश्चन देखिए, एक मिनट वेट कीजिए। तो यहाँ पे आगे वाला जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना राष्ट्रीयम सेवान सैनिक अबदत्त, तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सानस्य प्रत्यय, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद बच्चों फोर्थ क्वेश्चन है अपना अहम पठितुम इच्छामि, तो यहाँ पे तुमुन प्रत्यय लिख देना है आपको। इसके बाद है लास्ट फिफ्थ यहाँ पे, तो इसमें आपको लिखना है कतबतु प्रत्यय। क्या लिखना है बच्चों? कतबतु प्रत्यय। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और यहाँ तक के क्वेश्चन हमने पूरे देख लिए हैं। इसके बाद क्वेश्चन फिफ्थ आपका स्टार्ट हो जाता है और क्वेश्चन फिफ्थ के आंसर अब, अब मैं आपको प्रोवाइड करा देता हूँ। और यहाँ पे देखिए फिफ्थ यहाँ पे आपने देख लिया है और इसके आंसर अनुगच्छति यहाँ पे आपको लिखना है, अनुगच्छति और नरगच्छति, नरगच्छति ये दोनों लिखना है यहाँ पे आंसर में। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे क्वेश्चन सिक्स्थ आपका आ गया है। क्वेश्चन सिक्स्थ देखिए सबसे पहले तो, तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन सिक्स्थ में आपको इदानीम, इदानीम लिखना है। इसके बाद उच्चे, उच्चे कहाँ है? फिफ्थ वाला, ये लिख देना है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन सेवेंथ हमारा यहाँ से स्टार्ट हो गया है। निम्नलिखित द्वये कोष्टकात उचित पंत चित्वा सूक्ति निर्माण करोत। तो यहाँ पे ये आपका क्वेश्चन आ गया है सेवेंथ। अब सेवेंथ का आंसर फर्स्ट में आपको लिखना है प्रमाद, प्रमद यहाँ पे आंसर हो जाएगा और सेकंड वाले, फर्स्ट वाले का आंसर हो जाएगा प्रमद और सेकंड वाले का आंसर हो जाएगा बच्चों रक्षति, रक्षति। इसके बाद थर्ड वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा लक्ष्मी। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ से क्वेश्चन एट्थ आपका स्टार्ट हो चुका है। क्वेश्चन एट्थ है शुद्ध वाक्यान साक्षम आम। यहाँ पे देखिए अब आम ना, यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाएंगे, तो ये आपके ट्रू फॉल्स आ चुके हैं। अब यहाँ पे देखिए फर्स्ट आपका है, यहाँ पे आम लिख देना है आम। इसके बाद सेकंड वाले में ना लिखना है, थर्ड वाले में आम लिखना है और लास्ट वाले में ना लिख देना है। मीन्स फर्स्ट वाला ट्रू, थर्ड वाला ट्रू और इसके बाद सेकंड और फोर्थ फॉल्स है।
तो देखिए आज के इस वीडियो में इतना ही। यहाँ तक हमने क्वेश्चन एट तक के क्वेश्चन आपके डिस्कस कर लिए हैं। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट हमारा जल्द अपलोड हो जाएगा, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा और जो नेक्स्ट क्वेश्चन बचे हुए हैं उनको हम जल्द ही सॉल्व करेंगे। और देखिए स्टूडेंट्स, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। और कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं।